स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारी एक और नई वीडियो में। दोस्तों अभी हाल ही में Lucknow से खबर आ रही है जहां track बल्ज की कंप्लेन आती है। वो तो गनीमत थी लोको पायलट की सतर्कता की कि कोई बड़ा हादसा नहीं हुआ। अभी हाल ही में कोरमंडल एक्सप्रेस रेल हादसा सामने आया था जिसने लोगों को हैरान करके रख दिया। देश सदमे से अभी उबरा ही था कि बैक टू बैक कुछ ऐसी खबरों ने लोगों का ध्यान अपनी तरफ आकर्षित कर लिया कि कुछ तो गड़बड़ है। अभी 6 जून की ही रात, अभी 6 जून की रात दो petroleum tanker Shahpur Bhitauli railway station के पास डिरेल हो गए थे। हालांकि इसमें कोई बड़ा हादसा सामने नहीं आया और थोड़ी देर में इसको रिपेयर कर लिया गया। मगर अभी फिलहाल 18 जून को एक और खबर Lucknow से सामने आ रही है जहां निगोहा रेलवे स्टेशन के पास एक बड़ा हादसा होते होते टल गया, जहां गर्मी की वजह से पटरी फैल गई थी। तभी वहां से Neelanchal express गुजरी। हालांकि लोको पायलट की समझदारी के चलते यह हादसा टल गया था। शनिवार शाम करीब 5 बजे लूप लाइन से जैसे ही Neelanchal express गुजरी वैसे ही ट्रेन की पटरी गर्मी से फैल गई। दरअसल निगोहा रेलवे स्टेशन पर मेन लाइन की जगह उसे लूप लाइन पर डाला गया था। पटरी फैलने की वजह से लोको पायलट को एक झटका फील हुआ, जिस वजह से उसने ट्रेन रोक दी। तत्काल पायलट ने इसकी सूचना कंट्रोल रूम को दी। इसके बाद इंजीनियरिंग अनुभाग ने कर्मचारियों को पटरी दुरुस्त करने के आदेश दिए। जानकारी की माने तो खराब मेंटेनेंस track की वजह से ऐसा हुआ होगा। फिलहाल पूरे मामले में Lucknow के डीआरएम सुरेश सापरा ने जांच बैठा दी है। ये निगोहा रेलवे स्टेशन प्रयागराज से प्रतापगढ़ रूट पर पड़ता है। इसमें मेन लाइन पर एक ऑलरेडी ट्रेन खड़ी हुई थी, जिस वजह से नीलांचल को लूप लाइन से होकर गुजरना था। इस दौरान ट्रेन पायलट ने रेलगाड़ी की रफ्तार काफी धीमे रखी थी और आगे चलकर ट्रेन को रोक भी दिया। इसी कारण से टेढ़ी रेल पटरियों पर से एक्सप्रेस बिना किसी हादसे के गुजर गई, नहीं तो बालासोर ट्रेन हादसे की तरह बड़ी दुर्घटना भी हो सकती थी। इसके बाद लोको पायलट जब Lucknow जंक्शन पहुंचे तो उन्होंने इसकी शिकायत दर्ज करवाई। आला अधिकारियों को भी इसकी सूचना दी गई, जिसके उपरांत रेलवे विभाग के बड़े अधिकारी और कर्मचारी मौके पर मुआयना करने पहुंचे। फिर श्रमिकों को बुलाकर track की मरम्मत का काम शुरू कराया गया। वहीं लूप लाइन से ट्रेन न गुजरे इसके लिए स्टेशन मास्टर को अलर्ट कर दिया गया। हालांकि अब रेल पटरी के टेढ़ेपन को सही कर लिया गया है। साथ ही ऐसा कैसे हुआ, इसके पीछे का स्पष्ट और सही कारण क्या है, इसके लिए डिविजनल रेल मैनेजर ने जांच कमेटी बता दी है, जो पूरे मामले की जांच करके एक विस्तृत रिपोर्ट डीआरएम को सौंपेगी। तो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। मिलता हूं अपने किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।